साथियों, मुझसे कई बार लोग पुछते हैं कि आखिर गर्तों देश में पहले भी बनते थे, सरकार की योजनाओं के तहट बनते थे, फिर आपने बढ़लाओं क्या किया? यह सही हैं कि गरीबों के लिए घर बनाने के लिए देश में दसकों पहले से योजनाओं चली आ रही हैं, बलकि आज़ादी के बात के पहले दसक से ही सामुहिक विकास कारकम के तहट यह काम शुरू हो गया था. फिर हर 10-15 साल में इस प्रकार की योजनाओं में कुछ जुड़ता गया, नाम बदलते गये, लेकिन करोडों गरीबों को जो घर देने का लक्स था, जो एक गरीमा पुर्ण जीवन देने का लक्स था, वो कभी पुरा ही नहीं होब गया. कारण यह था कि पहले जो योजनाओं बनी थी, उनमें सरकार हावी थी, सरकार का दखल बहुत जादा था, उन योजनाओं में मकान से जुड़ी हर चीज का फैसला, सरकार और वो भी दिल्ली से होता था, जिसको उस गर में रहना था, उसको कोई पूस्ता ही नहीं था. अब जैसे शेहरों की ही तरजपर, आदिवासी क्षेत्रों में ही कॉलोनी सिस्टम थोपने की कोशिश होती थी, शेहरों जैसे मकान बनाने की ही कोशिश होती थी, जबकि हमारे आदिवासी भाई बेहनों का रहन सेन, शेहर के रहन सेन से बिलकुल अलग होता है, उनकी जरूरते अलग होती है, इसलिए सरकार के बनाए घरों में उनको वो अपना पन कभी नहीं लगता था, इतना ही नहीं, पहले की योजनाओं में पारदर्शिता की भी भारी कमी थी, कही तरह की गरबढ़िया भी होती थी, मैं उनके विस्तार में नहीं जाना चाहता हूँ, इसलिए उन घरों की क्वालिटी भी बहुत खराब होती थी, उपर से बिजली, पानी जैसी मुल्ग जरूरतों के लिए लाभारती को सरकारी दफ्तरों के चक्कर अलग से काटने पड़ते थी, इन सबका नतीजा ये होता था, कि उन योजनाओं के तहट, जो गर बनते भी थे, उनमें जल्दी लोग सिफ्ट ही नहीं होते थे, उनमें ग्रव अवेशे नहीं हो पाता था, साथियों, 2014 में हमने जब से कारिय समभाला, इन पुराने अनुभों का अध्यन करके, पहले पुरानी योजना में सुधार किया गया, और फिर प्रधान मंत्री आवास योजना के रुप में, बिलकुल नई सोच के साथ, योजना लागू की गई, इसमें लाभार्ति के चैन से लेकर, ग्रह प्रवेश तक पार दर्शिता को प्रात्विक्ता दी गई, पहले गरीब सरकार के पीशे दोड़ता था, सिफारस के लिए ढूंदता था लोगों को, आज हमनारी योजना ऐसी है, कि सरकार को लोगों के पास जाना होता है, खोजना होता है, और सुविधा देनी होती है, अब किसी की इच्छा के अनुसार, लिष्ट में नाम न जोडा जा सकता है, न गटाया जा सकता है, चयन से लेकर के निर्मान तक वैज्ञानिक और पारदर्शी तरीका अपनाया जा रहा है, इतना ही नहीं, मट्रियल से लेकर के निर्मान तक स्थानी अस्तर पर उपलब्द और उप्योग होने वाले सामानों को भी प्रात्विक्ता दी जा रही है, गर के डिजाइन भी स्थानी जरूरतों और निर्मान तक स्थानी के मताभी की तैयार और श्विकार किये जा रहे हैं, अब पूरी पारदर्शीता के साथ गर बनाने के हर चरण की पूरी मॉनिटरिंग के साथ लाभारती खूद अपना घर बनाता है, जैसे जैसे घर बनाता जाता है, वैसे वैसे घर की किस्त भी उनके खाते में जमा होती जाती है, अब अगर कोई बेहिमानी करके भी कुछ कोशिच करता है, तो इसमें पकड़े जाने के लिए अनेक रास्ते भी बनाए रहे हैं,